नमस्कार दोस्तों Asv Knowledge की इस नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको भारतीय डिफेंस से जुड़ी एक नहीं बल्कि तीन बड़ी अपडेट देने जा रहे हैं और ये तीनों ही अपडेट काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और सुपर क्रिटिकल है, इसलिए वीडियो को लाइक करके एंड तक देखते रहिए। चलिए बात करते हैं पहली अपडेट की और ये अपडेट आ रही है फ्रांस की Dassault Aviation को लेकर और ये खबर सुनकर आपको Dassault Aviation पर काफ़ी ज़्यादा गुस्सा भी आ सकता है। दरअसल खबर निकल कर आ रही है कि साल 2016 में 36 राफेल की डील के बाद Dassault Aviation और भारत की रिलायंस कंपनी ने मिलकर भारत के नागपुर में जो DRAL यानी कि डसॉल्ट रिलायंस एविएशन लिमिटेड नाम की जॉइंट मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटी ओपन की थी, अब इस फैसिलिटी को Dassault Aviation पूरी तरह से अपना बनाना चाहती है और उसने मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के पास एक प्रपोजल भेजते हुए ये इच्छा जाहिर की है कि वो रिलायंस कंपनी के स्टेक्स को परचेज करके इस पूरी DRAL फैसिलिटी की ओनरशिप अपने नाम करना चाहती है। रिपोर्ट्स की माने तो इस वक्त DRAL प्रोजेक्ट के इक्यावन परसेंट शेयर्स रिलायंस के पास है और उनचास परसेंट शेयर्स Dassault Aviation के पास, और अगर रिलायंस कंपनी के इक्यावन परसेंट शेयर्स भी Dassault Aviation को मिल जाते हैं तो इस फैसिलिटी पे पूरी तरह से Dassault Aviation का ही अधिकार होगा। Dassault Aviation ने इसके पीछे का कारण ये बताया है कि वो भारत में क्वालिटी स्टैंडर्ड्स के राफेल फाइटर जेट का प्रोडक्शन करना चाहती है ताकि वो अपने इंटरनेशनल ऑर्डर्स को पूरा कर सके और ये काम वो तभी कर पाएगी जब इस फैसिलिटी का पूरा कंट्रोल उनके हाथों में होगा। डिफेंस एक्सपर्ट्स का कहना है कि Dassault Aviation ऐसा जानबूझकर कर रही है क्योंकि DRAL के अंडर अभी फिलहाल के लिए जो राफेल फाइटर जेट और बिजनेस क्लास जेट्स के पार्ट्स भारत में बनाए जा रहे हैं उनके प्रॉफिट में से रिलायंस कंपनी को इक्यावन परसेंट शेयर मिल रहा है और भारत जो कि आने वाले समय में 114 फाइटर जेट का ऑर्डर देने वाला है, अगर वो ऑर्डर भी भारत राफेल को देता है तो रिलायंस कंपनी को भी इसमें काफी ज्यादा फायदा होगा। लेकिन Dassault Aviation नहीं चाहती कि उनके प्रॉफिट में से रिलायंस को कोई भी हिस्सा मिले। चलिए बात करते हैं अगली अपडेट की और ये अपडेट आ रही है अमेरिका की एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी बोइंग को लेकर। दरअसल आपने देखा होगा कि पिछले कुछ सालों में भारत ने एरोस्पेस सेक्टर में काफी तेजी के साथ ग्रो किया है। बेशक भारत अभी तक अपना खुद का पैसेंजर एयरक्राफ्ट नहीं बना पाया, लेकिन फिर भी आज भारत पैसेंजर एयरक्राफ्ट से जुड़े कई सारे पार्ट्स और कंपोनेंट्स को बनाकर पूरी दुनिया में एक्सपोर्ट कर रहा है। बड़ी से बड़ी एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी भारत में प्राइवेट कंपनीज के साथ अपने पार्ट्स को जॉइंट वेंचर के जरिए प्रोड्यूस करके अपने एयरक्राफ्ट में इस्तेमाल कर रही है और बोइंग कंपनी भी उन्हीं में से एक है। बोइंग टाटा की subsidiary company Tata advance system limited के साथ भारत में ही अपने एयरक्राफ्ट बोइंग 737 के वर्टिकल फिन स्ट्रक्चर, गेट्स और फ्यूजलेजेस और सेकेंडरी स्ट्रक्चर का निर्माण करती है। लेकिन अब अमेरिका की बोइंग कंपनी ने यह फैसला किया है कि वो भारत को एयरक्राफ्ट मैन्युफैक्चरिंग का सबसे बड़ा हब बनाएगी। जी हाँ, दरअसल खबर निकल कर आ रही है कि बोइंग कंपनी भारत के बेंगलोर में एक नए इंजीनियरिंग और टेक्नोलॉजी सेंटर को सेटअप करने जा रही है, जहां पर एयरक्राफ्ट के पार्ट्स की डिजाइनिंग, डेवलपमेंट और रिसर्च की जाएगी और इसके लिए ऑलरेडी बोइंग की तरफ से इन्वेस्टमेंट की घोषणा कर दी गई है। ये सेंटर कितना बड़ा होगा उसका अंदाजा आप लोग इसी बात से लगाइए कि इस इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी सेंटर के लिए बोइंग जो इन्वेस्टमेंट करेगी वो अमेरिका के बाहर अभी तक की बोइंग की सबसे बड़ी इन्वेस्टमेंट होगी। बोइंग का टारगेट है कि वो भारत में 300 से भी ज्यादा कंपनीज के साथ कोलैबोरेशन करके भारत में एयरक्राफ्ट के और भी कई सारे पार्ट्स जैसे कि कैबिन, फ्लाइट डेस्क, सीट्स और एयरक्राफ्ट फ्रेम्स के अलावा डिजिटल सॉफ्टवेयर्स को भी बनाएगी और भविष्य में वो भारत से न सिर्फ बड़े स्केल पर पार्ट्स की सोर्सिंग करेगी बल्कि वो भारत को एयरक्राफ्ट के लिए एक रिपेयर सेंटर तक बना कर देगी। बोइंग की इस स्ट्रेटेजी से ये पता चलता है कि वो भारत की एविएशन सेक्टर में एक ग्लोबल सप्लाई चेन का हिस्सा बनना चाहती है। इस पूरी डेवलपमेंट पे बोइंग के executive vice president Chris Raymond ने स्टेटमेंट जारी करते हुए ये कहा है कि भारत एक ग्रोइंग इकोनॉमी है और इस पूरे रीजन में भारत एकमात्र ऐसा देश है जो सबके लिए एयरक्राफ्ट की नीड को पूरा करने में काफी बड़ी मदद कर सकता है। वो भारत में इतने पार्ट्स और कंपोनेंट का निर्माण करना चाहते हैं जितने में तीन हजार से भी ज्यादा एयरक्राफ्ट तैयार हो जाए और इससे भारत में कम से कम एक लाख तीस हजार से भी ज्यादा नौकरियां जनरेट होंगी। वैसे आपको क्या लगता है, क्या बोइंग भारत के साथ जो पार्टनरशिप का सपना देख रही है, क्या ये भारत के लिए सही है या फिर नहीं? चलिए बढ़ते हैं अपनी अगली अपडेट की तरफ और ये अपडेट आ रही है ब्राजील की कंपनी एम्ब्रियर को लेकर। आज से दो तीन दिन पहले हमने आपको ये खबर दी थी कि रशिया ने भारत को अपने सुपरजेट एयरक्राफ्ट M C twenty one और I L one one four three hundred passenger aircraft साथ मिलकर made in India के अंडर बनाने का ऑफर दिया है। लेकिन रशिया ने इस डील को लेकर सबसे बड़ी शर्त ये रखी थी कि वो ये दोनों एयरक्राफ्ट एक ही कंडीशन में भारत को देगा और वो ये कि भारत को डील साइन करने से पहले कम से कम 200 एयरक्राफ्ट का एडवांस ऑर्डर रशिया को देना पड़ेगा। अब इस चीज को लेकर पिछले कल एम्ब्रियर की तरफ से भी भारत को एक काफी बड़ा ऑफर आया है। ब्राजील की एयरक्राफ्ट बनाने वाली कंपनी एम्ब्रियर ने कहा है कि अगर भारत made in India के अंडर पैसेंजर और कमर्शियल एयरक्राफ्ट बनाना चाहता है तो इसके लिए वो भी भारत को अपना E one nine five E two aircraft देने के लिए तैयार है। एम्ब्रियर की माने तो इसके लिए भारत को कोई भी एडवांस ऑर्डर देने की जरूरत नहीं है, बल्कि एम्ब्रियर हिंदुस्तान एरोनॉटिक लिमिटेड और महिंद्रा दोनों के साथ ही टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करके जॉइंट वेंचर सेटअप करने के लिए भी तैयार है। एम्ब्रियर भारत को अपने एयरक्राफ्ट की टेक्नोलॉजी के साथ साथ डिजाइन का ब्लूप्रिंट और एक्सपोर्टिंग राइट्स भी देगी, ताकि भारत डोमेस्टिक यूज के साथ साथ ब्राजील के E one nine five E two को बिना किसी प्रॉब्लम के एक्सपोर्ट भी कर सके। बस भारत को करना ये होगा कि भारत एम्ब्रियर के साथ या तो एच या फिर महिंद्रा एरोस्पेस के through long term deal sign कर ले। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि एम्ब्रेयर का E one nine five E two अपनी फैमिली का सबसे बड़ा एयरक्राफ्ट है और इसे हाई डेंसिटी रूट्स पर अपनी एफिशिएंसी और प्रॉफिटेबिलिटी के लिए जाना जाता है। ये एयरक्राफ्ट पैसेंजर कैपेसिटी के मामले में लार्ज एयरक्राफ्ट सेगमेंट में एयरबस और बोइंग दोनों को ही टक्कर देता है। लेकिन बोइंग और एयरबस से अलग इसका सबसे बड़ा एडवांटेज ये है कि इन दोनों के मुकाबले इसकी फ्यूल एफिशिएंसी काफ़ी बेहतरीन है। सेम डिस्टेंस में ये एयरबस और बोइंग के मुकाबले 10% कम फ्यूल कंज्यूम करता है। इस वजह से इसकी ऑपरेशनल कॉस्ट भी काफ़ी कम है। इसके साथ ही एम्ब्रेयर ने भारत को ये भी वादा किया है कि वो भारत में बनने वाले एयरक्राफ्ट के ऊपर पाँच साल की फ्री रिपेयर और मेंटेनेंस फैसिलिटी भी प्रोवाइड करेंगे और इसके लिए वो भारत में ही एमआरओ यानी कि maintenance repair and overall facility को सेटअप करेंगे, जबकि रशिया ने ऐसी कोई भी सर्विस भारत को देने का वादा नहीं किया। और इसलिए देखा जाए तो एम्ब्रेयर का ऑफर रशिया के ऑफर से काफी ज्यादा बेनिफिशियल नजर आ रहा है। वैसे रशिया की दोस्ती को अगर साइड रखकर देखा जाए तो आपको क्या लगता है, भारत सरकार को किसका ऑफर एक्सेप्ट करना चाहिए, रशियन कंपनीज का या फिर ब्राजील की एम्ब्रेयर का? कमेंट करके जरूर बताना। और जाने से पहले Asv Knowledge चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस करना ताकि आने वाली सभी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। जय हिंद, जय भारत।